भाजपा ने महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव में तो अच्छा प्रदर्शन किया ही है, बल्कि उपचुनाव में भी भाजपा ने बाजी मार ली है। राजस्थान विधानसभा की सात सीटों पर हुए उपचुनाव का रिजल्ट जारी कर दिया है। खिंवसर, झुंझुनू, सलूम्बर, देवली, उनिया और रामगढ़ का विधानसभा उपचुनाव बीजेपी जीत गई है। वहीं दौसा में कांग्रेस और चौरासी में बीजेपी को जीत हासिल हुई है। राजस्थान विधानसभा में बीजेपी विधायकों की संख्या बढ़कर 119 हो गई है। उपचुनाव में बीजेपी पांच सीटें जीत गई हैं। इनमें सलूम्बर, खिंवसर, झुंझुनू, देवली उनियारा और रामगढ़ सीट शामिल है। झुंझुनू में बीजेपी की जीत इस मायने में भी अहम है क्योंकि बीजेपी यहां दशकों से चुनाव नहीं जीती थी। बीजेपी ने आखिरी बार 2003 में ये सीट जीती थी। इसके बाद से ये सीट कांग्रेस के टिकट पर बृजेंद्र ओला जीतते रहे, इसलिए ये सीट कांग्रेस और ओला परिवार का गढ़ मानी जाती थी। अब बीजेपी के राजेंद्र भांबू ने बृजेंद्र ओला के पुत्र व कांग्रेस प्रत्याशी अमित ओला को बयालीस हजार आठ सौ अट्ठाईस वोटों के बड़े अंतर से चुनाव हरा दिया है। खास बात यह है कि 2023 के विधानसभा चुनावों में भी राजेंद्र भांबू ने यहां बीजेपी के टिकट पर चुनाव लड़ा था और उस चुनाव में भांबू को कुल बयालीस हजार चार सौ सात वोट मिले थे। यानी भांबू को 2023 में जितने वोट मिले थे उससे ज्यादा वोटों के अंतर से उन्होंने उपचुनाव में जीत दर्ज की है। हालांकि उनकी जीत में निर्दलीय राजेंद्र गुढ़ा का भी बड़ा रोल रहा है। राजेंद्र गुढ़ा ने कांग्रेस के वोट काटने का काम किया। राजस्थान में हुए उपचुनावों बीजेपी ने जबरदस्त प्रदर्शन करते हुए तीन सीटों पर जीत पक्की कर ली है। रामगढ़ सीट पर फिलहाल कांटे का मुकाबला चल रहा है। देवली उनियारा में बीजेपी के राजेंद्र गुर्जर, झुंझुनू में राजेंद्र भांबू और खिंवसर में रेवत राम डांगा की जीत तय हो चुकी है। इस अंक में फिलहाल इतना ही। अगले अंक में फिर होगी मुलाकात। तब तक के लिए नमस्कार।